दोस्तो इस कनेड यानि कनेल के फूलों का इस्तेमाल मात्र आप एक बार कर लो, बालों का ज़रना, बालों का सफेध होना, गंजेपन की समस्या, चेहरे पर पिंपल्स, दाग धब्बे, किल मुहासे, जूरियां या शरीर में कहीं भी, दाद, खाज, खुजली, जोडों का द फोड़े पुंसी, घाव, इन सारी समस्याओं से बिलकुर राहत दिलाएगा, क्योंकि दोस्तो यह कनेड की पतियों से लेकर, इनके फौल, फूल, बीज, तथा इसका ज़र, दूद, इतना ही जबरजस्त काम करता है कि रूग छूर मंतर की तरह एकदम गायब हो जाता है, बस आपको इसका सही यूज यानि इस्तेमाल सही टाइम पर करना है, दोस्तो अगर आपके बाल समय से पहले छड़ा है, सफेद होने की समस्या हो गई है, गंजेपन आ रही है, तो बस आप इस कनेड के फूलों तथा पतियों को पानी में अच्छी तरह से उबाल कर, तो खुद जल्द राहत मिलेगी, दोस्तो अगर आपके चेहरे पर दाग धबे, पिमपल्स, छूरियां या किल मुहा से, या आपके सरीर में कहीं भी दाद खाज-खुजली की समस्या हो गई है, तो आप इस कनेड के पतियों को बारीक पीश कर, और इसमें सौर्चो का तेल मिल कर डेली दाग धब्य पर पिमपल्स पर लगाते हैं, तो बिलकुल राहत मिलेगी, दोस्तो अगर आपके जोडों में दर्द रहता है, और आप काफी दिनों से दवा खा खा करके परसान हैं, और आपका दर्द ठीक नहीं हो रहा है, तो आप इस कनेड के बीजों का तेल नि जात मिल जाएगी, घाव नहीं भर रहा है, घाव में कीडे पढ़ गए हैं, और घाव की वज़ा से आपको काफी दर्द की सामना करनी पढ़ रही है, तो आप इस कनेड के पतियों को पीछ कर घाव पर लगाते हैं, तो घाव बहुत जल्द भर जाता है, तो दोस्तो यह ज आने बाद,